Welcome friends, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे rolex rings लिमिटेड शेयर के बारे में। ये शेयर कैसा है और दूसरी कंपनियों से किस प्रकार से कंपेयर हो सकता है, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ये जो शेयर्स है बहुत अच्छा शेयर्स है और जो इसकी जो Market cap है और इसकी जो लिस्टिंग है काफ़ी अच्छी हुई है और इसका जो गेन है फ़िलहाल लिस्टिंग के अनुसार थर्टी परसेंट गेन हुआ है। इस वीडियो में हम बात करेंगे दूसरे शेयरों से इसका कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि इस शेयर में कितनी बढ़त हो सकती है और कितनी बढ़ोतरी हो सकती है। इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। जब इसका इसने अपना आईपीओ लॉन्च किया था तो इसका जो बिड प्राइस था नौ नौ सौ रुपये के आसपास था। और बात करते हैं ये जो कंपनी है काफ़ी अच्छी कंपनी है और इसके जो डायरेक्टिव्स और वॉल्यूम्स है फ़िलहाल अच्छे चल रहे हैं, लेकिन इस शेयर में उतार चढ़ाव आ रहा है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस शेयर में कितना उतार चढ़ाव आ सकता है। जब इसकी लिस्टिंग हुई बारह सौ रुपये से इसने स्टार्टिंग किया और आज आप देख सकते हैं कितना नीचे की तरफ आ चुका है। अब हम बात करते हैं दूसरी कंपनीज की। यदि इसी सेक्टर की दूसरी कंपनीज देखते हैं हम, सबसे ज़्यादा Market cap वाली कंपनी है मदरसन, उसका जो प्राइस है दो सौ तेईस रुपये चल रहा है और उसकी Market cap आप देख सकते हैं सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास है। उसके बाद दूसरे नंबर पे आती है कंपनी हमारी बोस आती है। ये भी, ये भी कंपनी काफ़ी अच्छी है और इसका जो शेयर का दाम है चौदह हज़ार छः सौ तैंतालीस है और जो Market cap है इसकी बयालीस हज़ार छः सौ पचासी है। उसके बाद बात करते हैं देखिए रोलेक्स रिंग का जो ये है न्यूट्रल की तरफ है। उसके बाद बात करते हैं तीसरी कंपनी हमारी आ जाती है इंडोरेंस, सोलह सौ निन्यानवे रुपये है और Market cap तेईस हज़ार करोड़ है। और उसके बाद आती मिंडा, उसके बाद इसका जो शेयर का जो प्राइस है सात सौ उन्नीस रुपये है। उसके बाद एक्साइड एक सौ सड़सठ रुपये है, Market cap दोनों की बीस हज़ार करोड़ के आसपास है। और जो एक्साइड की जो प्राइस है एक सौ सड़सठ रुपये, चौदह हज़ार एक सौ छियासी रुपये Market cap. अब बात करते हैं वैबको। वैबको ये जो कंपनी है इसका जो शेयर का दाम है बहत्तर सौ नब्बे रुपये है, तेरह हज़ार आठ सौ चार करोड़ इसकी Market cap है। उसके बाद अमरा राजा आ जाती है सात सौ तेईस और Market cap बारह हज़ार तीन सौ उनसठ। उसके बाद इसके नीचे इसका जो रैंक आता है रोलेक्स रिंग का, इसका जो प्राइस है आप देख सकते हैं ग्यारह सौ चालीस रुपये है फिलहाल करंट प्राइस है। अब बात करते हैं इसका जो प्राइस वैल्यू है कितना हो सकता है। देखिए इसकी जो Market cap है, हम यदि इसके एनालिसिस करते हैं Market cap इकतीस सौ सात करोड़ है, मतलब जो दूसरी कंपनीज हैं उनसे कम है। इसलिए इस शेयर के जो दाम हैं देखिए जो सबसे कम हो सकते हैं वन सिक्सटी सेवन जैसे एक्साइड की शेयर है। उसके बाद बात करते हैं सबसे ऊपर कितना जा सकता है। देखिए जो कंपनी है वैबको है, इससे दो पायदान ऊपर है और Market cap है तेरह हज़ार करोड़। उससे इसकी तुलना करें तो यदि ये अच्छा प्रदर्शन करती है तो इसके जो शेयर के जो दाम है आने वाले समय में सात हज़ार दो सौ नब्बे के आसपास तक होने के अनुमान हो सकते हैं, लेकिन जब इसने वैबको के अनुसार प्रदर्शन किया तो। अब बात करते हैं, देखिए कई ऐसी कंपनीज हैं जो इस रैंक में ऊपर है लेकिन शेयर कम है। ये डिपेंड करता है मार्केट वैल्यू और ग्रोथ पे और प्रॉफिट पे डिपेंड करता है। अब बात करते हैं ये जो कंपनी है, फ़िलहाल इसका जो हम देखते हैं रोलेक्स रिंग का जो इसने प्रदर्शन किया थर्टी परसेंट तक इसने अच्छा खासा रिटर्न दो दिन के अंदर दे दिया है। अब बात करते हैं इंडस्ट्री कास्टिंग और फॉर्चून की। अब बात करें पी रेशियो थर्टी फाइव है, मतलब काफ़ी अच्छा चल रहा है। अब बात करते हैं इसके promoters, promoter sixty fifty to sixty के आसपास है। म्यूचुअल फंड बात करें नॉन इंस्टीट्यूट में इसकी वर्किंग है सिक्सटी सेवन के आसपास। कुल मिला के देखा जाए ये जो कंपनी काफ़ी अच्छी कंपनी है और आने वाले समय में यदि ग्रोथ अच्छी रही तो इस कंपनी के जो शेयर के जो दाम है मिडली जो है पहुंच सकते हैं। अच्छा खासा प्रदर्शन हो, जैसे इंडोरेंस कंपनी है उसका जो शेयर का जो दाम है सत्रह सौ के आसपास है, वहाँ तक पड़ने के चांस भी हो सकते हैं यदि अच्छा खासा प्रदर्शन हुआ तो। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।